साक्रेट होड़ स्कूल जुम्रे तिलया के आड़ोटोरियम में सनिवार को राम नौमी उत्सव कारिकरम का आयोजन किया गया इस उसर पर राम के रूप में मयंग पांडे, सीता के रूप में जानवी ओजा, लक्षमन के रूप में आभास, जेठवा और हनुमान के रूप में प्रिथ्वी राज आकरसन का केंद्र थे कारिकरम के दोरान एकडेमिक डारेक्टर प्रमोज सर्मा प्राचारे नवीन कुमार और विनोत कुमार का तिलक लगा कर बच्चों ने स्वागत किया इसके बाद उन्होंने राम लक्षमन और सीता एवं हनुमान जी की आरती उतारी कारिकरम के प्रारम में सिक्षक मनोज पांडे ने राम के जन्म से संबंधित 24 सुनाई इसके बाद संगीत सिक्षका सालू अडोडा के द्वारा एक भजन प्रस्तुत किया गया कारिकरम में 22 प्रतिभागियों ने राम लौमी के महतो पर अंग्रेजी और हिंदी में अपने अपने विचारों को रखा वहीं कुछ बच्चों ने राम लौमी से संबंधित स्वार अचित कविताएं भी सुनाई कारिकरम का संचालन मेगा सिंग, सौमया कुमारी और आर्ची कुमारी ने संयुक दूरुप से किया अकडिमिक डिरेक्टर प्रमोच सर्मा ने बच्चों को प्रभुराम के आदर्सों को आत्म साथ करने और उनके द्वारा बताएगे रास्ते पर चलने की आवसकता बताई जबकि प्रचार नवीन कुमार ने कहा कि प्रभुराम का जीवन और रामायन संबंधों पर आधारित है उन्होंने कहा कि किसके साथ हमारा कैसा संबंध होना चाहिए इस बात कि सीख प्रभुराम के जीवन से मिलती है कारिकरम प्रवीन कुमार और रजनी बाला की देखरेख में संपन हुआ बच्चों के साज सज्जा में मिथलेश कुमार सिंग ने महतपूर्ण भूमिका निभाई कारिकरम का दावरान प्रवीन कुमार, रजनी बाला और रमेश कुंज ने भी अपने अपने विचार रखे इस मौके पर सिक्छकों में संकर कुमार, विशाल आनंद, सुरूती गुपता, निर्मल अडोडा समेत अन्ने कई बच्चे मौजूद थे